बाबरी मस्जिद जिस अयोध्या में है, उसी अयोध्या नगरी में मिला अल्लाह के नबी का मजार। जी हाँ दोस्तों, अयोध्या से आ रही है मुसलमानों के लिए बड़ी, बहुत बड़ी खुशखबरी। जिस अयोध्या नगरी में योगी आदित्यनाथ सहित पूरा अयोध्या इस समय राम मंदिर के उद्घाटन की तैयारी कर रहा है। जगह जगह पर राम भक्त जश्न मना रहे हैं और राम मंदिर के उद्घाटन की पूरी तैयारी जोर शोर से चल रही है। सनातन धर्म के चाहने वालों, हिंदू धर्म के चाहने वालों में आप देख सकते हैं जोश खरोश है। जगह जगह पर जुलूस, जगह जगह पर नारेबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। खुद योगी आदित्यनाथ अयोध्या का कई बार दौरा कर चुके हैं और वजह यह है कि राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा है। उसी जगह पर राम मंदिर बना है जहां पर पहले बाबरी मस्जिद हुआ करता था। बाबरी मस्जिद के शहादत के बाद राम मंदिर का निर्माण हुआ है और 22 तारीख को उद्घाटन। दोस्तों, लेकिन जहां पर राम भक्त जश्न मना रहे थे, मुझे लगा कि मुसलमानों के लिए भी खुशी की कुछ पल आने चाहिए और उसी अयोध्या नगरी से दोस्तों मुसलमानों के लिए एक ऐसी खुशखबरी लेकर आए हैं जिसको सुनकर देखकर यकीनन मुसलमान झूम जाएंगे, यकीनन मुसलमानों के अंदर खुशी की लहर पैदा हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, अयोध्या नगरी में अल्लाह के नबी का मजार। कौन से वो अल्लाह के नबी हैं जिनका दरबार अयोध्या नगरी में मौजूद है? कौन से वो अल्लाह के नबी हैं दोस्तों, पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने जा रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे दोस्तों, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल के बटन को कर दीजिए ऑन, ताकि आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, अयोध्या के बारे में पहले आप अच्छी तरीके से जान ले कि अयोध्या नगरी एक ऐसा शहर है जिसमें हर धर्म के लोगों के लिए कुछ ना कुछ खास मौजूद है। जैसे सनातन धर्म की अगर बात करें तो सनातन धर्म के लोगों का शुरू से मानना था कि अयोध्या राम जन्मभूमि है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। तो वही दोस्तों, हिंदू धर्म के लिए अयोध्या पाक पुण्य पवित्र जगह हो गया। उसी तरीके से चाहे सिख धर्म हो, चाहे बौद्ध धर्म हो, उनके लिए भी पवित्र तीर्थ स्थल अयोध्या में मौजूद है। और अब दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मुसलमानों के लिए भी ये खासम खास है। अयोध्या में यूं तो कई अल्लाह के वलियों के दरबार मौजूद हैं, अल्लाह के वलियों के दरगाह मौजूद है, लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी मैं जानकारी देना चाहूँगा आपको दोस्तों कि अल्लाह के वली की मज़ार तो पहले से मौजूद है, लेकिन दोस्तों उसी अयोध्या नगरी में अल्लाह के नबी की दरबार भी मौजूद है, अल्लाह के नबी की मज़ार भी मौजूद है। लेकिन अफसोस, सद अफसोस, आज तक जितना उनके बारे में लोगों को बताया जाना चाहिए था, जितना लोगों के बारे में दिखाया जाना चाहिए था, अभी तक लोगों को बताया या दिखाया नहीं जा सका। जी हाँ दोस्तों, आप जिसकी जियारत कर रहे हैं यह है अल्लाह के वली हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का दरबार। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस्लाम धर्म के मानने वाले हैं, अगर आप इस्लाम धर्म के बारे में जानते हैं, तो आप अल्लाह के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बारे में ज़रूर जानते होंगे। और अयोध्या के अंदर दोस्तों अल्लाह के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का ये दरबार मौजूद है। आपको बता दें दोस्तों कि अगर आपको ये विश्वास नहीं हो रहा है तो मैं सबूत भी दूंगा, बोर्ड भी इसका लगा दूंगा, आप राब्ता भी कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का जो रोज़ा मुबारक है, जो दरबार है दोस्तों, वो अयोध्या का मणि पर्वत, अयोध्या का मणि पर्वत एक जगह है दोस्तों, जहां पर अल्लाह के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का दरबार मौजूद है। और लास्ट टाइम दोस्तों जब दरबार में लोग गए थे, जो वहाँ का बोर्ड मिला था दोस्तों, वहाँ पर बाजाबता बहुत सारे नंबर दिए गए हैं, वहाँ के मुतवल्ली का नाम दिया गया है। आपको बता दें दोस्तों कि लास्ट टाइम जो जानकारी मुझे मिली थी उस वक्त हज़रत शीस अलैहि दरगाह हज़रत शीस अलैहिस्सलाम जो नंबर था दोस्तों, वहाँ पर मोहम्मद सैयद मोहम्मद आसिफ मखदूमी का एक नंबर नज़र आ रहा था दोस्तों। साथ ही साथ मुतवल्ली के तौर पर अल्लाह के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के दरबार के मुतवल्ली के तौर पर सैयद हिलाल अहमद का नाम सामने आ रहा था। साथ ही साथ दोस्तों मैं ये बोर्ड आपके सामने रख दे रहा हूँ, इस बोर्ड को आप देखें ताकि आपको ना लगे कि मैं ये इसी तरीके के बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये अल्लाह के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का मज़ार है और ये अयोध्या में मौजूद है। तो दोस्तों अयोध्या नगरी भी मुसलमानों के लिए ख़ास हो गया है, अयोध्या नगरी भी मुसलमानों के लिए पाक और पवित्र है। तो इस धरती में दोस्तों जब भी आप प्रवेश करें, बड़े अच्छे पाक पवित्रता के साथ प्रवेश करें। इस धरती में सभी धर्मों के लिए कुछ ना कुछ मौजूद है। हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, सिख धर्म, ईसाई धर्म, सब धर्म के लिए ये अयोध्या नगरी बड़ा खास है दोस्तों। और जिन मुसलमानों को उदासी महसूस हो रही थी, मैं चाहूँगा कि इस वीडियो के और इस वीडियो में दी गई जानकारी के बाद अब यकीनन उनके चेहरे भी खिलेंगे दोस्तों। अभी तक तो भक्त खुशियाँ मना रहे थे, लेकिन अब इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुसलमान भी खुशियाँ मनाएंगे, क्योंकि उसी अयोध्या में अल्लाह के नबी हज़रत शीस सलाम भी आराम फरमाते हैं। दोस्तों, वहाँ भी आप लोग जाएं, उस दरबार में भी आप लोग जाएं और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करें दोस्तों, और वहाँ पर जाकर आप दुआ करें और उस दरबार को आबाद करें दोस्तों। जी हाँ, याद रखेंगे मणि पर्वत अयोध्या। जी हाँ दोस्तों, मणि पर्वत अयोध्या मज़ार शरीफ देखेंगे काफ़ी लंबा, चूँकि पहले ज़माने के जो इंसान हुआ करते थे वो बड़े लंबे हुआ करते थे दोस्तों, इसीलिए हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का हाइट भी लंबा था, इसीलिए दरबार उनका दर जो मज़ार शरीफ है वो भी बड़ा लंबा है। उनका कब्र अनवर जो है दोस्तों वो लंबा है। आप जाएं अयोध्या जाएं, पता करें और उसके बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के दरबार तक जाए। मैं यहाँ पर पोस्टर दे दे रहा हूँ दोस्तों, पोस्टर में नंबर भी लिखा हुआ है, आप ज़ियारत करें और उसको हाईलाइट करें। यकीनन दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस तरीके से योगी सरकार दूसरे धर्म के धार्मिक जगहों का संरक्षण कर रही है, उनका विकास कर रही है, हम उम्मीद करेंगे कि आने वाले वक्त में योगी सरकार अल्लाह के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम, प्रोफेट पैगंबर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के दरबार का भी विकास करेगी और इसको भी विकास के मुख्य धारा से जोड़ेगी, ताकि आम जनता को इसके बारे में पता चल सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चल सके और आसानी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा ज़ायरीन यहाँ तक पहुँच सकेंगे। तो हम यही उम्मीद करेंगे और मुसलमानों से कहेंगे कि भलाई का काम करे और भलाई को आम करे, मोहब्बत का काम करे, मोहब्बत को आम करे। आज सनातन धर्म के चाहने वाले वहाँ पर जश्न मना रहे हैं, लेकिन खुशी मनाने के लिए आपके लिए भी सारा ज़माना पड़ा हुआ है। खुशी मनाने के लिए ये खबर भी बहुत बड़ी बात है दोस्तों कि आपको भारत के अंदर और अयोध्या के अंदर ही अल्लाह के नबी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का मज़ार दरबार शरीफ मौजूद है। रब की बारगाह में हम दुआ करेंगे कि या अल्लाह जितने लोग इस वीडियो को लाइक कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, या अल्लाह तू उन्हें हाजी बना दे, नमाजी बना दे और जब तक इस दुनिया में रख ईमान के साथ रख।